लिखने वाले तू लिख दे किस्मत में तेरा प्यार, बैठी हो माँ सामने कर सोलह श्रृंगार। तू।
नमस्कार दोस्तों, Street Mail tv में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट स्वाति गौतम। आज हम बात करने वाले हैं नीलांशी शर्मा से, जो कि भजन गायक हैं। वो काफ़ी समय से सिंगिंग भी कर रही हैं। आज हम जानेंगे उन्होंने क्या क्या अचीव किया और वो क्या करने वाले हैं, आगे उनका क्या प्लान है। तो चलिए हम बात करते हैं नीलांशी से। नीलांशी, बहुत बहुत welcome है आपका, जो आपने हमारे Street Mail tv को समय दिया।
thank you ma'am,
तो सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपने बारे में कुछ बताइए।
नमस्कार, मैं नीलांशी शर्मा Fatehabad हरियाणा से, और मैंने आईटीआई करके सिंगिंग करियर बनाना स्टार्ट किया है अभी।
तो आ, वैसे आ, सबसे पहले मैं आपसे यही क्वेश्चन करूंगी कि आपने आईटीआई किया है, उसके बाद आप सिंगिंग में आए, तो ये मतलब कैसे आपके माइंड में आया कि नहीं मुझे सिंगिंग करना है?
इसके पीछे रीज़न ये है कि मैं हमारे माता जी सत्यम देवा जी के पास जाती थी, तो वहाँ से मेरे को इंस्पिरेशन मिली कि मुझे भी भजन करने चाहिए। और इससे ये होता है कि घर घर में भजन संध्या होगी और लोग जागरूक हो गए भगवान के प्रति, ये सब हो, होगा।
तो आपके फैमिली में अ, किसी और को भी मतलब सिंगिंग का शौक़ है या?
मेरे ताऊ जी ताई जी अनिल रजनीश शर्मा जी, वो सिंगर है, और मैं बचपन से ही उनके भजन सुनती आ रही थी। तो थोड़ा बहुत जैसे मंदिर में कीर्तन हुआ वहाँ गा लिया, जैसे किसी के घर में कीर्तन हुआ लेडीज़ का जो होता है उसमें गा लिया, ऐसे थोड़ा थोड़ा करते करते हो गया। फिर मंदिर जाना स्टार्ट किया माता जी के पास, तो वहाँ से मेरे को ये हुआ कि हाँ मुझे भी गाना चाहिए, तो वहाँ से मैंने स्टार्टिंग की अच्छे से कैरियर बनाने की।
तो अब आगे आप फ्यूचर में सिंगिंग में ही अपना करियर बनाएंगे?
हाँ जी बिल्कुल, मैं सिंगिंग में ही अपना करियर बनाऊंगी।
तो आपने सिंगिंग में कुछ आपने और भी अचीवमेंट की हैं, उनके बारे में कुछ बताएंगे हमारे दर्शकों को?
मैंने 2019 में एक ऑडिशन दिया था India's rock star talent show का, और वो लॉकडाउन की वजह से मतलब उसके थ्री राउंड ही हुए थे, वो थ्री राउंड मैंने क्लियर किए हुए हैं, और आगे जब भी वो होगा तो शायद कॉल आ जाए।
तो चलिए हम आ, अब सिंगिंग को लेके आपसे बात कर रहे हैं, तो अगर वहाँ आपने प्रोग्राम में जो एक सबसे पहले आ, एक ऑडिशन में जो आपने भजन या सॉन्ग गाया आपने, वो आप हमारे दर्शकों को सुनाना चाहेंगे?
जी, मैंने उसमें अपना भजन सुनाया था, लिखने वाले तू लिख दे किस्मत में तेरा प्यार, वो मैं आपको सुना देती हूँ दो लाइन। लिखने वाले तू लिख दे किस्मत में तेरा प्यार, लिखने वाले तू। लिख दे किस्मत में तेरा प्यार। मुझको मिल जाए बाबा, मुझको मिल जाए बाबा तेरा दीदार, लिखने वाले तू। लिख दे किस्मत में तेरा प्यार। जिसके सिर पर हाथ तुम्हारा है, रोशन उसका आज सितारा है। किस्मत तेरे हाथ में मेरी है, लिख डालो तकदीर क्या देरी है। मैंने सौंपी है तुझको डोरी सरकार, लिखने वाले तू। लिख दे किस्मत में तेरा प्यार।
बहुत बढ़िया। तो अब हम बात करते हैं आपके फ्यूचर की। आप अभी फ़िलहाल सीख रही हैं या आपकी क्लासेस वगैरह चल रही हैं?
हाँ जी, मेरी क्लासेस चल रही हैं जो, और अभी लॉकडाउन है तो क्लासेस बंद है, तो मैं यूट्यूब से देखकर अपना रियाज़ रेगुलर कर रही हूँ। और क्लासेस का ये है कि शाम के टाइम पे हमारी क्लास होती है। अभी जब भी लॉकडाउन खुल जाएगा तो हमारी क्लास कंटिन्यू रहेगी मिस्टर लक्की शर्मा के पास।
अच्छा, आप लकी शर्मा जी से सीख रहे हैं। कितना टाइम हो गया आपको?
मेरे को तीन साल हो गए उनसे सीखते हुए।
तो अब फ्यूचर की क्या प्लानिंग है, अभी आगे मैंने क्या करना है, कहाँ के लिए आप प्रिपेयर होना चाहेंगे भी मुझे इसके लिए प्रिपेयर होना है? कोई प्रोग्राम जैसे हमारे नेशनल टेलीविज़न पर आ रहे हैं, काफ़ी हैं, तो उनमें भी जाने का आपका विचार है?
नहीं, मेरा उनमें जाने का विचार नहीं है, मेरा सिर्फ और सिर्फ भजन संध्या में ही जाने का विचार है, तो मैं भजन संध्या ही करूँगी।
अच्छा, आप भजन संध्या ही करेंगी। अगर मैं वैसे आपसे एक एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आजकल की जो जनरेशन है वो आजकल मतलब हमारा मेन ये रहता है कि नहीं हमें पार्टीज़ करनी है, हमें घूमना है, हमें एंजॉय मतलब करना है। तो आपने ये भजन संध्या मतलब ऐसा क्या है आपके दिमाग में चल रहा है कि आपको सिर्फ भजन संध्या करनी है?
एक्चुअल में ये इसलिए है क्योंकि जो मेरे गुरु माँ हैं सत्यम देवा जी, उन्होंने मुझे सिखाया कि बाहर बर्थडे पार्टीज़ या और भी पार्टीज़ में कुछ नहीं रखा है, जो कुछ हमें भगवान दे सकते हैं वो कोई और नहीं दे सकता है।
इस वजह से आप भजन को प्रेफरेंस देते हैं। कोई ऐसा भजन है जो आप जिनसे इंस्पायर हुए हैं, उनका कोई भजन आप सुनाना चाहेंगे?
उनका भजन, वो ज़्यादातर माता रानी के भजन गाते हैं, तो उनका एक भजन है, बैठी हो माँ सामने कर सोलह श्रृंगार, बैठी हो माँ सामने कर सोलह श्रृंगार, तू करुणा की है मूरत, तू करुणा की है मूरत और ममता का भंडार, बैठी हो माँ सामने कर सोलह श्रृंगार, बैठी हो माँ सामने कर सोलह श्रृंगार। निरख रही हो हम भगतों को बड़े प्यार से जग जननी, निरख रही हो हम भगतों को बड़े प्यार से जग जननी, इसी तरह हम भगतों को हाँ तेरी ही सेवा है करनी, इसी तरह हम भगतों को भी तेरी ही सेवा है करनी। तू हर दम देती रहना, तू हर दम देती रहना हमको माँ प्यार दुलार, बैठी हो माँ सामने कर सोलह श्रृंगार, बैठी हो माँ सामने कर सोलह श्रृंगार।
बहुत बढ़िया आपने भजन सुनाया। आप नीलांशी, आप हमारे दर्शकों को कोई मैसेज देना चाहेंगे?
जी, आजकल की जो जनरेशन है वो पार्टीज़ की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होती है और भजन संध्या की तरफ वो नहीं जाते हैं। तो पेरेंट्स को ध्यान देना चाहिए बच्चों पर कि वो भजन संध्या, कीर्तन जैसे घर में भी हम लोग कर सकते हैं या मंदिर जाते हैं तो मंदिर साथ लेकर जाएं बच्चों को। आजकल बच्चे नहीं जाते हैं, बट पेरेंट्स को करना चाहिए कि वो साथ में जाएं बच्चों के, मंदिर लेकर जाएं और उनको भजन संध्या मतलब करना सिखाएं, कीर्तन जैसे भी घर पर कर सकते हैं वो लोग, वो सब करना सिखाएं अपने बच्चों को।
कहने का मतलब ये है कि अगर बड़े अगर अच्छी लाइन में जाएंगे तो बच्चे ऑब्वियस हैं उनको फॉलो करेंगे। तो हमारी जो हिंदू सभ्यता है, प्राचीन सभ्यता, उसको बनाए रखने के लिए नीलांशी एक मैसेज दे रही हैं, बहुत अच्छा मैसेज दिया उन्होंने। तो नीलांशी, इसी के साथ आज हम अपनी बात को यहीं पे विराम देंगे। नीलांशी, प्लीज़ आप हमारी तरफ से हमारे दर्शकों को एक बार हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए ज़रूर कहें।
जी, सभी से रिक्वेस्ट है कि Street Mail tv को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर और सभी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबके पास ये मैसेज जाए, इंस्पायर हों सभी।
बहुत अच्छी बात कही। मैं यही कहना चाहूँगी कि जो हमारी स्ट्रीट मेल ने एक पहल की है कि हमारे Fatehabad का बच्चा बच्चा ये जिसके अंदर कोई भी टैलेंट है या जिन्होंने शुरुआत की है या कर चुके हैं, जिन्होंने अपने प्रतिभा के थ्रू कोई मुकाम हासिल कर लिया है, उनकी प्रतिभा को लोगों के सामने लेके आना। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। बने रहिए Street Mail tv के साथ। नमस्कार।